नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, हम बात करेंगे मिथुन राशि वाले जातकों के लिए जून का दूसरा सप्ताह यानी 8 से 15 जून का यह सप्ताह कैसा गुजरेगा, इनके व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ और इनके स्वास्थ्य के बारे में आपको बताएंगे। इसके साथ ही आपको बताएंगे कि इस दौरान इस सप्ताह आपके दैनिक दिनचर्या में बरती जाने वाली उन महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में तथा इस सप्ताह आप कौन से कर्मों को करें जिनसे कि आपको ज़्यादा सफलता, आपके मान सम्मान स्थिति में बढ़ोतरी हो सकेंगी, आप अपने कार्य क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन कर सकोगे। इसके लिए आप इस सप्ताह क्या करें क्या ना करें। इसके साथ ही आपको बताएंगे इस सप्ताह आपके ग्रह गोचर कौन-कौन से स्थान पर रहेंगे, किस प्रकार के कार्य को करना आपके लिए उपयोगी, आपके लिए सहयोगी रहेगा तथा जून का यह दूसरा सप्ताह आपके लिए किस प्रकार की खुशियां लेकर आया है, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि जून माह का दूसरा सप्ताह आपके लिए मिला जुला रहेगा। इस सप्ताह आप कहीं जरूरी कार्य के लिए किसी दूसरे शहर भी यात्रा कर सकते हैं। गहन विचारों से किसी समस्याओं का हल भी आप आसानी से निकाल सकते हैं। आप अपने गुप्त शत्रुओं से विशेष इस सप्ताह थोड़ा सा सतर्क रहें, क्योंकि आपके गुप्त शत्रु काफ़ी सक्रिय हैं, काफ़ी एक्टिव हैं, जो कि आपके कार्यक्षेत्र में बाधाओं को उत्पन्न करने के लिए प्रयास कर सकते हैं। आपके रचनात्मक कार्य फलीभूत होंगे। जमीन जायदाद में आपकी आने वाली अड़चनें दूर हो सकती हैं। वहीं अगर आपके पैतृक संपत्ति हैं, जो कि पूर्वजों की संपत्ति हैं, उनमें कोई न कोई अड़चनें आ सकती हैं, लेकिन आपको अपनी आंखों का विशेष ख्याल रखने की आवश्यकता रहेंगे। व्यवसाय करने वालों के लिए यह समय चुनौतीपूर्ण भरा रह सकता है। आप अपने व्यापार व्यवसाय को एक अच्छी जगह अच्छी चुनौतियां देने के लिए आपको प्रयास करने होंगे। आपको कार्यक्षेत्र में नई जिम्मेदारियां उठानी होंगे। आपको अपने समय रहते सभी कार्यों को पूरा करने की आवश्यकता रहेंगी। नौकरी पेशा वालों के लिए यह सप्ताह अपने सहयोगियों से काफ़ी सहयोग प्राप्त करने के लिए उत्तम रहेगा। आपके सहयोगी आपका हर क्षेत्र में मदद कर सकते हैं। वहीं आपको अपने हालातों को पहले से बेहतर करने का प्रयास करने होंगे। आप अपने प्रेमी के साथ अपने संबंधों को बेहतर करने का प्रयास करें। प्रेमी जन आपके प्यार की अहमियत को समझ सकते हैं। इस सप्ताह आपके लिए समय आपका अनुकूल रहेगा। आपको सावधान रहने की आवश्यकता रहेंगी।
विवादों में फंसे लोगों को थोड़ा सा राहत का समय प्राप्त हो सकता है। इस समय किसी को भी उधार पैसा देना या उधार पर कुछ भी देना आपके लिए अच्छा नहीं। बात करें मिथुन राशि वाले विद्यार्थियों की, तो प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों को इस सप्ताह काफ़ी अच्छे परिणामों की प्राप्ति होंगे। वे काफ़ी ज़्यादा प्रसन्न रहेंगे और अपने आप को एक व्यवस्थित ढांचे में, व्यवस्थित श्रेणी में ढालने का प्रयास कर सकते हैं। मिथुन राशि वाले वैवाहिक जीवन में आ रही परेशानियां, आ रही अड़चनें दूर होंगी। यह समय, यह सप्ताह आप सभी के लिए काफ़ी अनुकूल रहेगा। दाम्पत्य जीवन में जीवन साथी आपकी आर्थिक स्थितियों को मजबूत करने का सहयोग करेगा। संतान पक्ष से आपकी जो भी परेशानियां थी, जो भी समस्याएं थी, वे समाप्त होंगी। खान पान पर आपको संयम रखने होंगे। मार्केटिंग के नौकरी करने वालों को स्थान परिवर्तन हो सकता है। आप अपने स्थान को परिवर्तन कर सकते हैं और अनेक प्रकार की सुख सुविधाओं की भी प्राप्ति कर सकते हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि मिथुन राशि वाले जातकों के लिए यह सप्ताह काफ़ी उत्तम और काफ़ी लाभकारी रहेगा। इस सप्ताह आपको अनेक प्रकार के सुख सुविधाओं को प्राप्त करते हुए अपने जीवन में सफलता प्राप्त करने के बेहतरीन मौके प्राप्त होंगे। व्यवसाय करने वालों को इस सप्ताह थोड़ा सा उधार लेन देन से सतर्क रहने की जरूरत होंगी। दाम्पत्य जीवन भी आपका अच्छा खासा बना रहेगा। इस सप्ताह इस राशि वाले जातकों के लिए ऑफिस के कार्यों में सावधानी बरतने की आवश्यकता रहेंगी। इनसे आपके संतुष्टि का अनुभव होगा। वक्त की ज़रूरतों को समझने का प्रयास करें। रुके हुए कार्यों को, आर्थिक स्थितियों को सुधारने में काफ़ी मदद मिल सकती है। आपके रुके हुए कार्य पूरे हो सकते हैं। वहीं विद्यार्थियों के लिए यह समय यह कार्य को पूरा करने के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। थोक व्यापार में आप कोई बड़ा लेन देन कर सकते हैं। बाहरी लोगों का हस्तक्षेप आपके वैवाहिक जीवन में परेशानियों को उत्पन्न कर सकता है। ऐसे में आप अपने और अपने जीवन साथी के साथ जो भी क्रियाकलाप करें, जो भी आपके बीच वार्तालाप हो, उनको समझने का अवश्य प्रयास करें। ऐसी स्थिति में आपको अनेक प्रकार की समस्याओं का सामना करने पड़ सकते हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने परेशानियों को दूर करने का प्रयास करें। व्यावसायिक फैसले अपने आप न लें। इस समय आपको नए फैसले लेने से बचने होंगे। आपके खर्चों की बढ़ोतरी हो सकती हैं, जो आपके लिए परेशानी का सबब बन सकती हैं। सप्ताह के प्रारंभ में आर्थिक स्थितियां आपकी अच्छी नहीं रहेंगी। सप्ताह का बात करें तो तेरह, चौदह और पंद्रह ये तीन दिन काफ़ी शानदार रहेगा। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय।